आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है Siddhant Agnihotri, Study Glows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। Puja khedkar blacklisted हो गई हैं और Puja khedkar का कैंडिडेचर रद्द कर दिया गया है। तो ये प्रॉबेबली इन पे लास्ट लेक्चर होगा, लेकिन मैं यहाँ पे कुछ चीज़ें आपको बताऊंगा जो ज़रूरी हैं। लेकिन उससे पहले हम एक चीज़ बताएंगे, हमारा शानदार दस हज़ार क्वेश्चंस का एमसीक्यू, मतलब आप ये समझिए कि जितने भी वनडे एग्जाम है, चाहे एसएससी हो, बैंक हो, अभी आर ओ ए आर ओ, अभी एसएससी की वैकेंसी है साढ़े सत्रह हज़ार, कमाल होगा ये। अभी नाइन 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 का ये कोर्स है सिर्फ और सिर्फ। आप ten thousand coupon code use करेंगे तो फाइव हंड्रेड एक्स्ट्रा आपको ऑफ मिलेगा। शुरुआत के ढाई सौ स्टूडेंट्स के लिए ऑफर है, तो फटाक से कोर्स को अवेल करें। बारह अगस्त से लाइव क्लास शुरू होगी और हम कोशिश करेंगे कि चार से पाँच महीने में, कोशिश क्या चार से पाँच महीने में कोर्स खत्म खत्म कर दें, पाँच से छः महीने मैक्सिमम लग सकते हैं, ठीक है। तो बात इतनी सी है कि जो Puja khedkar हैं, इनके ऊपर आरोप लगा। देखिए वैसे तो Puja khedkar पकड़ी नहीं जाती, बट पकड़ ली गई। कैसे पकड़ ली गई? अगर ये सहूलियत की मांग नहीं करती, प्रिविलेजेस की मांग नहीं करती, तो ये केस कभी भी सामने नहीं आता। बट वही है ना कि पाप का घड़ा कभी ना कभी तो फूटता ही है। पहले हम अभी न्यूज़ की बात कर लेते हैं। एक्चुअली हुआ ये कि Puja khedkar से यूपीएससी ने बोला कि आप पच्चीस जुलाई तक अपने जितने भी डॉक्यूमेंट्स हैं वो सबमिट करें। लबासना ने भी बोला, वहाँ पे भी नहीं गई। तो अब यहाँ पे इन्होंने कहा कि ये वक्त बहुत कम है, चार अगस्त तक हमको टाइम दे दीजिए। तो उन्होंने कहा कि नहीं नहीं, हम तीस जुलाई तक टाइम देंगे। ये सबमिट नहीं किया इन्होंने, डॉक्यूमेंट थे ही नहीं भाई, जाहिर सी बात है जब जवाब नहीं था तो कहाँ से। तो डॉक्यूमेंट ना सबमिट होने के कारण पूजा कैंडिडेट Puja khedkar का कैंडिडेचर रद्द किया गया और यूपीएससी ने फिर ब्लैकलिस्ट कर दिया और बोला कि जो भी यूपीएससी के आगे एग्जाम होंगे वो नहीं दे पाएंगे। एक और यहाँ पे मामला सामने आया है कि Puja khedkar ने तेईस से ज़्यादा अटेम्प्ट दिए हैं। आपको पता है कि अगर आप जनरल कैटेगरी के हैं तो बत्तीस साल तक आप छः अटेम्प्ट दे सकते हैं, या बत्तीस साल की उम्र हो जाए या फिर छः अटेम्प्ट। ओबीसी के हैं तो नौ अटेम्प्ट दे सकते हैं पैंतीस साल तक। एस सी एस टी सैंतीस साल तक आप, इसमें अटेम्प्ट तो अनलिमिटेड है लेकिन सैंतीस साल एज लिमिट है। यहाँ पे पूजा ने नौ ओबीसी से आती हैं, नॉन क्रीमी लेयर एक और चीज़ कि भाई नॉन तो कैसे इन्होंने उसका भी कोटा लिया कि भाई आप ये समझिए कि जो क्रीमी लेयर है जिनकी आय जो है वो नौ दस लाख से ऊपर है उसको यूपीएससी नहीं अलाउ करता है भाई, क्योंकि आप सक्षम हैं। अब जो संपत्ति का ब्यौरा दिया ये तो अरबपति लोग हैं, है ना, इसके बावजूद उसका भी सहूलियत ली इन्होंने, तो ये भी एक बहुत बड़ी चीज़ है। और साथ ही साथ जो इनका मेडिकल सर्टिफिकेट वायरल हो रहा है कि इनको सात परसेंट डिसेबिलिटी है, पीडब्ल्यूडी में आपको पैंतालीस परसेंट डिसेबिलिटी होनी चाहिए और वो जो संस्थान है जहाँ से आप टेस्ट करा रहे हैं वही प्रूव करेगा, ठीक है ना। तो इतनी सी बात है। तो ये सारे के सारे इल्ज़ाम Puja khedkar पे लगे हैं और अभी तो इनके ऊपर एफआईआर भी दर्ज की हुई है, ठीक है। अगर मान लीजिए दिक्कत हुई तो ये जेल भी जा सकती हैं और इनका केस ऑलरेडी चल रहा है। तो अब बात इतनी सी है कि Puja khedkar ने जो प्रिविलेजेस मांगी थी कि लाल बत्ती हो, एक अलग से कैबिन हो, ये मामला सामने आया था और इसकी कंप्लेन की थी, ठीक है, और अगर कंप्लेन नहीं की गई होती तो ये मामला सामने भी नहीं आता, ठीक है। साथ ही साथ 2009 से लेकर 2023 तक 15,000 अभ्यर्थियों का की जांच की है यूपीएससी, ऐसा बता रहा है, और एक ही ऐसा केस है, ठीक है, इकलौता ऐसा केस है। अब आप बोलेंगे सर अटेम्प्ट ज्यादा दे कैसे दिए, सब बदल दिया, नाम बदल दिया, आईडी बदल दी, ईमेल एड्रेस बदल दिया, पता बदल दिया, पेरेंट्स बदल दिए, सब बदल दिया यहाँ पे Puja khedkar ने। बट कुल मिला के यही है। बट वही बात है ना कि यार ये जांच पहले हो जानी चाहिए थी। पहले यूपीएससी ने, यूपीएससी के चेयरमैन ने भी इस्तीफा दिया, नई चेयरमैन आई है। अब यूपी पहले क्या हुआ था कि पहले यूपीएससी ने रोक दिया था कैंडिडेचर, बट बाद में बोल दिया था कि हाँ ठीक है, वो भी जांच होनी चाहिए कि वो किस वजह से हुआ। देखिए मेन यहां पे कल्प्रिट कौन है, Puja khedkar तो है ही, लेकिन उससे ज्यादा कि किसने फर्जी सर्टिफिकेट दिया, कौन सी संस्था ने फर्जी सर्टिफिकेट दिया, साथ ही साथ यूपीएससी ने क्यों जांच नहीं की, फिर कैसे पहले कैंडिडेचर जब ट्रिब्यूनल में गया, खत्म हो गया, उसके बाद फिर इनका जो मेडिकल सर्टिफिकेट है एम्स में बार बार बुलाया भाई ये नहीं गई, फिर उन्होंने एक प्राइवेट हॉस्पिटल से बता के इन्होंने सबमिट कर दिया और वो फिर एक्सेप्ट हो गया, तो वहां पे भी कार्रवाई होनी चाहिए, समझ रहे हो, ताकि ट्रांसपेरेंसी बनी रहे। बहुत सारे ऐसे जो कैंडिडेट्स हैं उनके ऊपर सवाल उठे कि ये क्या है, ये फर्जी चीज़ें हैं, ये सही नहीं है, राइट। तो फिलहाल यही है, ये प्रोबेबली लास्ट लेक्चर था, बस कुछ बड़ा सामने नहीं आता। हमने सोचा कि चलो ठीक है, जो हमने शुरू किया था वो खत्म तो कर दें। और देखिए सही है, सत्यमेव जयते, सत्य की विजय जो है वो होनी चाहिए। Thank you so much.